आप सबी का आज बहुत ही अच्छा मुकाबल आप सबी को देखने को मिलेगा आटावडा गाउं की दर्ती पर अच्छे से बहुत अच्छा इनका एक अदम है आटावडा गाउं के जितने भी कमेटी मेंबर हैं सबी का बहुत ही बहुत स्वागत है धन्यवाद है कि उन्होंने इतना अच्छा मुकाइन बच्चों को लोकडाउन में दिया है और ओफीशियल बिल्कुल रेडी है इस मैच को खिलाने के लिए तो उसके लिए जाते हुए दोनों के दोनों के दोनों केप्टन तोस करते हुए चिचडाना गाउं और ये दोनों टीम में भी हैं बंडारी भी और चिचडाना भी ओफीशियल की बहुमिकाई राहुल और बिंदर आसन दोनों यासन गाउं के उनार खिलाडी भी है और कुछी समय में यह मुकाबला सुरू होने जा रहा है शकोरर की बुमिका में और येशी के साथ मुकाबला सुरू है मैं सोनों मुखरी एक बार फिर सब सबी का स्वागत करता हूं चिचडाना और बंडारी का यह मुकाबला बहुती अच्छा मुकाबला देखने को मिलेगा छोटे छोटे नने नने बच्चे और ये पास खिला कर गेम को बनाने की कोशिश चिच्डाना गाउं के बच्चो के द्वारा सक्रीन लगाने की कोशिश की थी जैसे कि मैं पिछे से देख पा रहा हूं सभी बच्चो को और डिफेंस बहुत अच्छा डिफेंस अमर्जित ने किया जै छोटु बाबा एंडवल कलब अटावडा गाउं ने इस डिस्टिक परनामेंट का आयोजन करवाया है लेकिन यह है बिल्कुल सेफ गेम साइड से पास लिया जाएगा और यह दिव्यांस ने पास लिया है और यह निल सूरज बहुत अच्छा पास और शोट भी लगा यहां पर बंडारी के खिलाडियों ने एक जीरो से बंडारी जो है अभी तक आगे हो गया है बहुत अच्छा पास था और यह रेफरी की विशल के बाद एक बार फिर से मैच चुरू ड्रीबल करते हुए खिलाडियों आगे बढ़ रहे हैं पास खिलाया है सेंटर से दो नमबर पॉजिशन सारी की सारी पॉजिशन बहुत अच्छी है चिसराना गाओं के खिलाडियों के भी और लेकिन सुरज ने बहुत अच्छा डिफेंस किया साइलेंट महुल बना हुआ है और यह पीपी के पास के दुआरा एक बार फिर से मैच चुरू बाल चला कर खेलते हुए खिलाडियों लेकिन एक बार फिर से डिफेंस बहुत ही शलो रूप में यह मैच चल रहा है चिसराना के न नेमुने बच्चे बंडारी के न नेमुने बच्चे और यह शोट लगाने के कॉसिस लेकिन कैच की है और यह अमरजीत अमरजीत के बाद सूरज सूरज ने यहाँ पर नाइन पास और यह डिफेंस पास बिलेगा साइद इनको बेलकोल नाइन डिफेंस पास इनको बिले और बहुत अच्छा डिफेंस चिसराना टीम का बिलकोल मेरे अच्छीज दोस अरजुन भाई आसन से हैं और यह बाहर की तरफ सोट लगाया वापीस अटेक पर चिसराना की टीम पर बाहर की डिलेगा बाहर के लिफेंस अच्छीज आसन आसन से आसन से अगाउव बहुत ही अच्छा सोट अनिल के दुवारा और दो जीरो का स्कोर हो गया दो बंडारी और जीरो पर है चिछडाना बी सेक्शन की टीम में हैं दोनों बंडारी बी चिछराना भी और इसके बाद यह मैच चुरू फिर से रेफरी की विशल मिश्टर राहूल ओफीशियल हैं काफी अच्छे खिलाड़ी भी है राहूल अभी आल ही में ओल इंडिया जुनियर नेशनल जो हुआ था उसके अंदर और यह चले है अनिल अनिल ने बहुत अच्छा सोट किया गोल लगाने में कामियाब वह पिशात्ते हुए अनिल अपने खेमे में चिछ डाना वर्षीज बंडारी भी फैंट किया था लेकिन गयप नहीं बंडने दिया खिलाडियों ने बहुत अच्छा डिफेंस शिफ्टिंग वाड़ा डिफेंस देखने को मिल रहा है और ये नाइन पास फिर से मिलकुल साइलेंट माहूल बंडता हुआ लेकिन दोस्तों आज का दिन बहुत ही खास पानी पड़िस्टिक के लिए सारे के सारे गाउं जो पड़िस्टिक के अंदर हैं करीबन करीबन नो या दस गाउं के अंदर एंड़ खिले जाती है और सारे के सारे टेमें आज यहां पर पहुंची हुई है और जहां तक अब तक की बात है कोई भी गोल करने में नाकामियाब है और यह डिफेंस पास छोटे छोटे बच्चे नने नने बच्चे नन्हा मुना राही हूं देश का शिपाई हूं सोट लगाने की कोशिश लेकिन गोल की परने उतनी अच्छी सेव की अनिल काफी लंबे समय से बंडारी टीम के लिए खेल रहे हैं राज्य सेतर पर भी नोने अपना लोहा अंडर फॉर्टिन जो स्टेट हुई थी उसके अंदर मनवाया था और यह रनिंग का फाउल दिया है बिंदरासन ने बहुत अच्छा डिसीजन बड़े भाई का यहां से पास लेनी होगे आपको ओफीचल का बहुत ही स्टिक डिसीजन बहुत अच्छा डिसीजन और पास से खेलती होई एंडबोल एंडबोल बहुत अच्छा गेम है अमारे भारत के अंदर 1973 के अंदर यह पहली बार गेम आया था रोहतक के अंदर रोहतक जिले के अंदर यस्वंत सिंग चोहान जो थे वह जर्मनी से इस गेम को लेका है थे भारत के अंदर और बहुत अच्छे से ड्रीबल की इस खिलाडी ने और यह गोल पहला गोल चिश्राना ने किया है अब सकोर तीन परह बंडारी एक परह चिश्राना और यह विशल के साथ दुबारा फिर से मैच शुरू और यह सूरज अनिल ने गेंद को चिनवाया ड्रीबल किया था पारस पारस ने गेंद को चिनना है और लेकिन अनिल के पास गेंद है अब अनिल ने जो है बहुत अच्छे से सोट लगाया लेकिन आउट साइड कुछ भी नहीं होगा यहां पर कोई भी बहुत अच्छा बाहर से ली जाएगी अगेन बेलकुल और यह चिसरान आगे टीम अटैक पर और यह बेलकुल दो तीन का स्कोर है दो पर बंडारी दो पर सोरी चिसराना तीन पर बंडारी काफ़ी अच्छा टैक पर करने की कोशिश बहुत अच्छा खेलने की कोशिश दोनों टीमों के दौरा और यह हाथ पकड़ लिया गया है डिफेंस का पास मिलेगा यहाँ पर बंडारी टीम को आज वैसे भी माहोल थोड़ा सा जसी बारिस का बना हुआ है बहुत अच्छे सेव बहुत अच्छी सेव थी और यह चले हैं शुसराना की टीम बहुत अच्छे से खेलती हुई बहुत अच्छी कोशिस वहाँ के खेलाडियों ने की है बोल के उपर से शेव और बिंदर हमारे काफी अच्छे ओफिस्यल है सीनियर खेलाडी है काफी पानी पड़ी स्टिक में तो अब वो ऑफिस्यल की भूमिका में है और यह फुट हुआ है अब नाइन पास मिलेगा और यह निल बेलकुल पहले ही पकड़ लिया था खेलाडी को उसी का भुबतान करना होगा बहुत अच्छी कोशिश थी अमरजीत की लेकिन नाकाम्याब कोशिश गेंज हडरीबल हुई और चलती हुई दोनों की दोनों टीम में बहुत अच्छे से अज मेरे साथ भी कोई कमेंटरी नहीं हापर नहीं है के लिए को कमेंटरी करनी पड़ रही है भाई और समस्त ग्रामवाशी अटाव लागाओ और यह डबल का फाउल फिर से अटैक और यह सोरज बेलकोल दोनों अफिशियल साइद कुछ कहना चारे हैं आराम से खेली हैं अटबल बोल प्यार और महबबत से खेले जाने वड़ा गेम है लेकिन सोरज भी बहुत अच्छा टैक नहीं कर पा रहे हैं चुचराना फिर से अटैक पर बहुती अच्छा मुकाबला बेलकोल बेहुत अच्छा डिसीजन बिंदर आसन के द्वारा बहुत अच्छा शेव और आगे खिलाया और चुचराना बहुत अच्छा गाउं चुचराना एहर कुराना के पास गाउं चुचराना पानी पर डिस्टी का गाउं चुचराना बहुत अच्छा गाउं चुचराना और अब फिर से अटैक पर आए हैं चुचराना के खिलाड़ी डिफेंस पर बंडारी टीम बहुत सुस्तिक के साथ खेलती हुई दोनों के दोनों टीम में मुझे अभी तक वो बात नजर नहीं है ये दोनों टीमों में और ये देव्यान्स ने गेंद को छीन लिया है अनिल और बिल्कुल असा डिसीजन पहला हाप समाप्तुआ यहाँ पर बहुत अच्छा योजन अटावडा काओं के इन खिलाडियों ने किया है पहला हाप अभी और हुआ है सहे दूसरा हाप भी खिला जाएगा और मैं सुनमों करिया एक बार फिर्शप्स भी का स्वागत करता हूँ बंडारी वर्षी छिच्छना सेकंड्स हाफ इस मैच का और बहुत इच्छा और चांदर शांदर मैच अभी तखिला जा रहा है और यह बस्केट वाल वाले ड्रीवल करते हुए उसराना टीम के फिलाड़ी और सुरिया देवता ने भी दर्शन दिये हैं अभी तक जो खत्रा मंड़ा है रहा था टूर्णामेंट पर कहीं बारी सना हो जाए लेकिन वो खत्रा भी दूर करते हुए शिरिया देवता हमारे दर्शन दिये हैं और यह बहुत अच्छा सौट तीन-तीन की बराबरी पर तीन-तीन की बराबरी पर आ गई है अच्छा शौट और स्कौर हासिल किया बंदारे गाउने यह हैंडबोल एक ऐसा गेम है जो हर पोजिशन का गेम है सारी की सारी पोजिशन अगर किसी टीम के अच्छेंगे वहीं अब बिल्कुल च्यार तीन मेरे भाई अर्जुन कमेंटेटर है इस स्टेज पर इसी समय गेम चला अगर खेलते हुए शूरज बिल्कुल ऐसे छोटे बच्चों का जैसे उलम्पिक चल रहा है पानीपत उलम्पिक और अनिल बहुत अच्छा शोट अनिल का और एक और स्कोर काउंट करने में कम यब बंडारी टीम काफी अच्छा एडवांटिज यहां पर सिच्टाना के पास कि उनके पास एक लेफटी खिलाडी है लेकिन बंडारी टीम ऐसी टीम है जो की उनके पास कोई लेफटी खिलाडी आज तका है यहीं है जितने भी खिलाडी प्रैक्टिस करते हैं और यह शोट बहुत अच्छा मरजीत का शोट चिच्टाना आ गया है टैक पर यहां पर लगातार दो टैक सफल हुए बंडारी टीम के मेरे शाबसे तो उनके लीड होनी चाहिए स्कोर में छेंपर आना चाहिए बंडारी सूरज ने बहुत अच्छा डीफेंस करके दिखाया अभी तक और यह गेंद और फेंट करने के कौशिस लेकिन बहुत अच्छा डीफेंस यहां पर अमरजीत द्वारा अमरजीत इनका पुरा ना में वैसे गाउमें बोडी के नाम से जाना जाता है इनको बहुत ही अच्छे खिलाड़ी भी हैं और यह नाइन पास थ्री मीटर लेकर बहुत अच्छा सा डीफेंस बंडारी टीम ने यहां पर अभी तक दिखाया है अनिल अराम से आते बहुत अच्छा सोट संदार जांदार शोट अनिल के द्वारा साथ च्यार साथ बंडारी के हैं च्यार यहां पर जो हैं चिस्डाना काओं के अच्छा खेल रहे हैं चिस्डाना के बलेर अलग इतना जादान बो नजर नहीं आ रहा है और बहुत अच्छा पास शानदार पास जानदार पास लेकिन नहीं मुनेराई हैं देश के सिपाई हैं और ये अनिल डिफेंस पास बिल्कुल बहुत अच्छा डिसीजन ओफिशियल ने दिया है और मैं बहुत ही सुबकामनाई देता हूँ पानिपडिस्टिक के राहुल को जो कि जुनियर नेशन के बेस्ट खिलाडी थे अभी आल इंडिया के अंदर अच्छा डोज लेकिन उतना ही अच्छा डिफेंस भी उन्हें निच्छे से उतारा और ये पारस ने कोशिश कीज़ लगाने की लेकिन बंडारी गाओं के टिम भी बहुत अच्छी खेलते हुए इस राना गाओं के बच्चे भी बहुत अच्छे खेलते हुए पास खिलाने में काम्याब पीपी के लिए तैयार नहीं थे वैसे ही बंडारी जिस परकार से अटेक करने में काम्याब रही है अबी तक और ये डिफेंस मोहत अच्छा स्वाट संदार सो पान इलका स्कोर काउंट करने में काम्याब और चले हैं यह कि अगो देलने टीम अभी स्टाट करेगी कृवत अच्छा मेच काही बार में बहुत अच्छा माइच है शंदार और बिलकूल स्क्रीन अ बहुत अच्छा क्या बात है क्या गैब ढूंडा है बहुत शांदार और जांदार और ये पहुंचे हैं पेनलिटी लगाने के लिए शांदार और जांदार के लाड़ी ये तो अंदो के तीर थे भाई भी टोड़े में नहीं लगवाए और अटाइक पर फिर से बंदारी गाहों की टीम और गेंद का इंतजार ये गेंद आएगी और ये गेंद और फिर से मुकाबला शुरू सूरज का शोट बहुत अच्छा शोट नाइन शोट और स्कोर करने में कामियाब और ये शुरू किया अच्छा खेलतावा अच्छी सिडाना बहुत अच्छा खेलतावा डिफेंस बहुत अच्छा सूरज का भी अच्छा डिफेंस करके खेलतावी बंदारी टीम और ये बिल्कुल अभी तक कोई गोल्ड काउंट नहीं होई है क्योंकि ये भी एक रूल है मैं आपको बताना चाहता हूं कि जो गेंड जो है वो पूरा का पूरा तो अच्छा हूं कि अच्छा बेल्कुल अलोज गेते थे बहुत बच्चे एक बर सारे के सारे पी पी की सक्रीन अनिल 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 ये चले हैं अ मर देर और यह फिर से गौर्ड अच्छा खेला बंडारी अच्छा राना टीम में उत्साब कम दिखाई देता हुआ छोटे बच्चे हैं उत्साइन में काफी होना चाहिए बाहर से जो कोची साइबान अगर वो हुसला लगातार खिलाडियों का बढ़ाता रहे तो वो बेश साइड से और अमारी गेंद है साइड से ओ स्वारी अमारी मतलब की अमारी टीम खेल रहे हैं बिल्कूल बिल्कूल करेक्शन करिए वहाँ पर लाइन टच करके आपको गेंद को बाहर से लियना होगा और यह पास किलाया है और डबल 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 सोरज ने डबल की उसी का बेनिफिट उसी का फाइस जो है फाइदा उठाया अच्छा स्कॉर किया चिचराना क्लैप फोर चिचराना और बंडारी फिर से टैक पर आखरी किया एक मिनट बच्छी है इस मैच की और यह रहीं हुआ बेल को अच्छी से थे इसरा नोट कि पर युद्य कई शिचराना गाओं के बच्चे बहुत अच्छी खिलते हुए अलाकि उनके अंदर बोडीवेट कम है दो बच्चों के अंदर ही बोडीवेट है दो खराइंद शिचराना क्ली आखरीbig प्राइदा और ये पास्की लाया साहिल ने गेंद को पकड़ी है साहिल ने गेंद को पकड़ा है और ये जितेंदर शोट और अब फिर से इस गेंद के साथ ही मुकाबला शुरू होगा बिलको लर्जुन जी ने बता ही दिवो बात जो मैं अभी बोलने वाड़ा था कि आखरी एक मिनट इस मुकाबले की बहुत अच्छे और ये शोट करने में कामियाब मुकाबला फिर से शुरू और इसी के साथ ये मुकाबला शुरू सुरी समाप तो गया है जो स्कोर रहा बहुत अच्छे के लिए दोनों के दोनों टीम में